नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Only 100 Percent में। और आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ इस Hammer का, जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। हाल ही में मैंने Hammer बाई किया घर के पर्पज़ के लिए, जैसे कील वगैरह ठोकना हो, छोटा मोटा काम करना हो, तो उस पर्पज़ से मैंने इस Hammer को बाई किया है। और आप देख सकते हैं कि स्क्रीन पे ये Hammer के हैंडल के ऊपर साफ लिखा हुआ है, अब मैं जूम करके दिखा देता हूँ, जेन्युइन अमेरिकन वुड, मतलब ये अमेरिकन वुड है। जैसे इंडिया में टिम्बर होता है ना, ये सागौन, शीशम इत्यादि, वैसे अमेरिका में भी कुछ खास तरह की लकड़ियाँ होती हैं जो टिम्बर के पर्पज़ से यूज की जाती हैं, तो वो लगा हुआ है। अब अस-, असल में क्या है नहीं मुझे पता, जो लिखा हुआ मैं आपको बता रहा हूँ, अमेरिकन वुड लिखा हुआ है। और बात करें, अगर नज़दीक से मैं आपको उठा के दिखा दूँ इस Hammer की, तो आप इसकी क्वालिटी देख सकते हैं। पहली नज़र में भी मैंने यूज इसे नहीं किया है, तो आपको लग रहा होगा, या मुझे भी ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल जैसे लेमिनेट किया हुआ होता है कोई चीज़, उस तरह से है। आयरन है, स्टील है और पूरी तरह से लेमिनेट किया हुआ, जैसे आप देखिए, अच्छे से देखिए तो चारों तरफ आपको लेमिनेशन जैसा कुछ दिखेगा इसके ऊपर। अगर हम हैंडल की बात करें तो हैंडल को बहुत ही सोच समझ के बनाया गया है, बिल्कुल परफेक्ट हैंडल है। अगर आप इस किनारे पे पकड़ते हैं तो सारा वेट आगे की तरफ पड़ता है, तो अगर आप हल्का सा भी अपने ऑब्जेक्ट पे प्रेशर मारेंगे कील ठोकने के लिए, नल ठोकने के लिए, तो आपको ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना पड़ेगा, हल्के से प्रेशर में ही आपका काम बन जाएगा। आप इसकी हैंडल को देख सकते हैं, हैंडल बैठाने के लिए कितना प्रॉपर तरीके से यहाँ पे हैंडल को लगा के, और एक जैसे आमतौर पे देखेंगे आप जो दुकानों पे मिलता है तो यहाँ पे उसको बिठाने के लिए कील या लोहा वगैरह ठोक देते हैं। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे बहुत ही खूबसूरत तरीके से यहाँ पे एक रिंग जैसा कुछ ठोका गया है, जिससे कि इसकी मजबूती और बढ़ जाए और अच्छे से हैंडल को ये पकड़ ले। देख सकते हैं आप, बीच में रिंग जैसा बना हुआ है। इसके वेट की बात करें तो ये 300 ग्राम यहाँ लिखा हुआ है, 300 ग्राम वजन है इस लोहे का, सिर्फ लोहे का वजन है 300 ग्राम, हैंडल का भी 50 ग्राम होगा। तो 300 ग्राम का वेट काफ़ी है घर के पर्पज़ के लिए, छोटा मोटा काम करने के लिए। अब हम बात कर लेते हैं कि मैंने इसे ऑनलाइन ही क्यों ख़रीदा, क्यों नहीं मैं ऑफलाइन पे गया। तो मैं ऑफलाइन भी गया, दुकान पे गया, वहाँ पे मुझे इसी प्राइस में, जिस प्राइस में मुझे ये मिला है ऑनलाइन, उसी प्राइस में जो मिल रहा था वो बिल्कुल मतलब भद्दा था, बिल्कुल कहीं से भी वो ऐसा नहीं लग रहा था कि वो बहुत अच्छे तरीके से बनाया गया है। बिल्कुल भद्दा सा लोहे का एक ऐसा ठोक ठाक के आमतौर पे आप किसी लोहार के यहाँ जाके बनवाते हैं कोई चीज़ जिसमें फिनिशिंग नहीं होती है, बिल्कुल वैसा देखने में लग रहा था। प्राइस बिल्कुल वही था जो कि ऑनलाइन था। तो मैंने कहा चलो एक बार ऑनलाइन बाई करके देख लेते हैं, अगर प्रॉब्लम होगी तो मैं रिटर्न कर दूंगा, क्योंकि रिटर्न का ऑप्शन भी था। तो मैंने कहा चलो मंगा के एक बार देख ही लेते हैं।
क्योंकि ऑनलाइन में मुझे डाउट था कि पता नहीं ये सही मिलेगा कि नहीं मिलेगा। ऑफलाइन तो मैंने बता ही दिया कि लोहा बकवास था और हैंडल तो बिल्कुल माशा अल्लाह, क्योंकि उसमें कुछ ऐसा नहीं था कि आप सिंपल लकड़ी लगा दी गई थी। अब लकड़ी चाहे वो सागौन रही हो, शीशम रही हो, लेकिन उसको मारने के लिए आपको बहुत जोर लगाना पड़ता। समझ आया मेरी बात को ना? उसमें कुछ इस तरह का नहीं था कि पीछे की तरफ हल्का आगे, मतलब वो पकड़ने में भी हैंडल काफ़ी अजीब सा लग रहा था मेरे को। और ये जो मेन था ऑब्जेक्ट ठोकने वाला, ये तो बिल्कुल भद्दा सा था, लंबा सा। वेट इसी के आसपास था उसका, वेट उसमें मेंशन नहीं था, पर मुझे लगता है कि इतना ही वेट रहा होगा दुकान पे। तो मैंने ऑनलाइन मंगाया। अब प्राइस की बात कर लेते हैं कितने में मंगाया। तो दोस्तों ये मैंने मंगाया है एक सौ नब्बे रुपये का। इसमें दोनों ऑप्शन मुझे मिल रहा था, कील ठोक निकालने वाला भी, ठोकने वाला भी, और एक इस तरह के शेप का। इस तरह के शेप को क्या कहते हैं, कुछ पी से प्रोनाउंस है, मुझे याद नहीं आ रहा है, लेकिन इसका पर्पज़ क्या है मैं आपको बता दूं कि अगर आपकी गाड़ी में या किसी भी चीज़ में कभी डेंट पड़ जाए, यानी पिचक वगैरह जाए, तो उस उस पिचके हुए हिस्से को बराबर करने के लिए कभी भी इस तरह की इस सरफेस का यूज ना करें। इस हिस्से से अगर आप उसको ठोक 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 के सेट करते हैं तो प्रॉपर आपका पैरेलल बराबर हो जाएगा। लेकिन अगर आप उल्टा इधर से ठोकेंगे तो और वो बनने के बजाय बिगड़ जाएगा और वो उबड़ खाबड़ हो जाएगा। तो डेंट बैठाने के लिए इसका यूज किया जाता है। बाकी नॉर्मल कील ठोकने के लिए ये वाला हिस्सा यूज किया जाता है। तो मुझे कील उखाड़ने वाले के लिए ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी प्लास था कील निकालने वाला, तो मैंने इसे बाई किया। और अगर आपको घर के पर्पज़ के लिए बाई करना है तो आप बिंदास होकर इसे बाई कर सकते हैं। मैं लिंक दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाके आप इसे ले सकते हैं। पसंद ना आने पे रिटर्न की गारंटी है, जैसा कि आपको मैंने पहले ही बता दिया। कोई भी शिकायत इसमें आपको नहीं मिलेगा। 300 ग्राम का वेट इनफ है मेरे पर्पज़ से। अगर आपको इससे ज़्यादा वेट का चाहिए, मतलब 500 ग्राम का, 1 किलो का हथौड़ी, तो अगर आपको चाहिए तो वो ऑप्शन भी वहाँ पे है, आप वहाँ वो भी बाई कर सकते हैं। हालांकि मैं लिंक दोनों का दे दूंगा, एक हैवी का भी दे दूंगा और इसका भी दे दूंगा। आप जो बाई करना चाहें बाई कर सकते हैं। मुझे आपको इस वीडियो में यही बताना था। अगर इससे जुड़ा कोई सवाल आप पूछना चाहते हैं, कुछ और आपकी क्यूरी है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके हर सवाल का जवाब दूंगा। अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि daily मैं ऐसे यूजफुल वीडियोस बनाता हूं आपके लिए ख़ास तौर पे। तो मिलूंगा फिर अगले वीडियो में कुछ और ऐसी जानकारियों के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye दोस्तों।